सो फाइनली और आज हम डिस्कस करेंगे हमारा एक और कॉन्सेप्ट जो कि है Surya Sidhanta, ठीक है। उसके लिए पहले मैं एक डिस्क्लेमर जो है आप सभी को बताना चाहूँगा कि इस पिक वॉइस को रेफ़र करने के बाद आप अपने नोट्स को जाके पढ़िए, आपको सब सारे जो नोट्स हैं वो समझ में आ जाएंगे, राइट। ये पिक वॉइस सिर्फ इसलिए है ताकि आप कॉन्सेप्ट्स को समझ जाएं। दरअसल मैंने यूट्यूब पर बहुत सारे वीडियो ऐसे सर्च किए, पर Surya Sidhanta के बारे में ऐसा कुछ एक पर्टिकुलर मिलता नहीं है ताकि हम उस कॉन्सेप्ट को जान जाएं, राइट। तो चलिए समझते हैं और स्टार्ट करते हैं हमारा ये पिक वॉइस, ठीक है। तो Surya Sidhanta जो है वो क्या होता है, पहली जो है क्या मानी जाती है, एक एस्ट्रोनॉमी बुक मानी जाती है, ठीक है। It is considered as the first book of astronomy, ठीक है। There are several works with the same time, sorry same name, but the original writer of Surya Sidhanta is unknown, right. तो बहुत सारे लोग यहाँ पे दावा करते हैं और कल अलग अलग जो क्रिएशन है वो Surya Sidhanta के नाम पर मौजूद हैं, बट इसके जो रियल जो राइटर हैं, जो ओरिजिनल वर्क जिन्होंने किया था, वो आज तक अननोन है, ठीक है। आज भी पता नहीं है कि Surya Sidhanta की ये जो बुक है, ये जो थ्योरी थ्योरी दी गई है, ठीक है, वो किसने दी गई है, रियल कौन है, राइट, किसने, किसका जो है वो ये ओरिजिनल वर्क है, right. So what is written that in India people have starting the use of the astronomical instruments before 1000 BC, right. तो जैसे जैसे हम बात करते हैं तो होता क्या है, एस्ट्रोनॉमिकल, एस्ट्रोनॉमी से रिलेटेड जो थ्योरीज हैं वो 1000 बीसी के पहले क्या हो गया था, people have begun to use astronomical use instruments, right. लोग क्या करने लगे थे, अब यहाँ पे स्टार्ट कर दिया था उन्होंने एस्ट्रोनॉमिकल इंस्ट्रूमेंट्स को यहाँ पे यूज़ करना, ठीक है, ग्रहों की यहाँ पे खोज करना, ठीक है, और कितने ग्रह हैं, दूरियाँ कितनी हैं, ठीक है, मतलब हर ग्रह की कितनी यहाँ पे क्या है, कितने मून हैं, ठीक है। तो ये जो थ्योरीज़ हैं वो 1000 बीसी के पहले क्या हो गया था, ये जो थ्योरीज़ हैं वो इंडिया में लोग क्या करने लग गए थे, स्टार्ट करने लग गए थे इस पर रिसर्च करना, right. During this time the Surya Sidhanta, a well known book for astronomical calculations was written, right. और इसी टाइम पे सबसे पहली जो बुक, जो एक्यूरेट बुक जो लिखी गई वो थी Surya Sidhanta, ठीक है। Surya Sidhanta को यदि हम इसकी मीनिंग देखी जाए तो वो है सन थ्योरी, राइट।
क्या कहला, इसको क्या कहते हैं? Sun theory. And it highlights the calculation of positions of stars, planet, right. क्या बताता है? स्टार्स एंड प्लैनेट्स की पोजीशन बताते हैं, right. Some Indian mathematic, mathematicians after develop their own instrument and methods to help in the outstanding understanding of the Surya Sidhanta theory. तो जैसे जैसे लोगों को पता चलने लगा, ये थ्योरीज जैसे जैसे विकसित हुई, फैल गई, ठीक है, तो क्या क्या हुआ, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों ने इसमें रुचि ली और बड़े बड़े जो हमारे एस्ट्रोनॉमर हैं, मैथमेटिशियन हैं, उन्होंने क्या किया, रिसर्च की और जो भी उनको समझ में आ रहा था उसके बेसिस पर उन्होंने क्या कर दी, अपनी अपनी जो थ्योरीज हैं वो बनानी चाली चालू कर दी, right. One such invaluable contribution is the introduction of zero in the mathematician and the decimal methods of calculation. तो हुआ क्या इसी टाइम पे जब यहाँ पे uh, क्या हुआ, जो भी हमारे प्लैनेट्स वगैरह हैं इनकी डिस्टेंस वगैरह को खोजने खोजा जाने लगा, डायमीटर वगैरह को जो है डायमीटर वगैरह का पता किया जाने लगा। तो यहाँ पर क्या हुआ, जिसके रिज़ल्ट में हमारा डेसिमल और ज़ीरो की यहाँ पे जो खोज है वो यहाँ पे हुई, ठीक है। तो पहले हमारी जो काउंटिंग काउंटिंग थी वो नाइन तक बस चलती थी, ठीक है, बट इस टाइम पे जो है आ, क्या हुआ, ज़ीरो की खोज हुई और डेसिमल की खोज हुई। तो हम कह सकते हैं कि जो सूर्य सिद्धांत है वो एक काफ़ी इम्पोर्टेंट रोल निभाती है डेसिमल और ज़ीरो की खोज में, right. Now Varahmihira compare Surya Siddhanta with his four other Pancha Siddhantika treatises और ट्रीटीज, राइट, नेमली पैता पैतामह, राइट, सिद्धांताज, ठीक है। तो क्या हुआ, जो वराहमिहिर थे, ठीक है, जो हमारे one more famous, right, well known mathematician थे, उन्होंने क्या किया, सूर्य सिद्धांता को अपनी पांच जो ट्रीटाइजेस था, ठीक है, उनके साथ कंपेयर किया, राइट। कौन कौन से थे?